कहते हैं ना, जहाँ चाह वहाँ राह, कुछ वैसा ही हो रहा है भारत के साथ। जहाँ एक तरफ भारत के डिफेंस एक्सपोर्ट ने बड़े बड़े विशेषज्ञों को चौंका दिया है तो वहीं दूसरी तरफ चाइना से डरे Pakistan ने आखिरकार चीनी सेना को लेकर क्या उत्तर दिया चाइना को। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, हमेशा की तरह जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। भारत ने अपने डिफेंस एक्सपोर्ट को जिस तरीके से बहुत तेजी से आगे लेकर गया है वो एकदम से आश्चर्यजनक है। आपको बता दें, भारत का रक्षा निर्यात पहली बार इक्कीस हजार करोड़ रुपए के पार पहुंच गया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सोशल मीडिया पर ट्वीट करके ये जानकारी दी। राजनाथ सिंह ने लिखा कि ये बताते हुए बेहद खुशी महसूस हो रही है कि भारत का रक्षा निर्यात अभूतपूर्व तरीके से बढ़कर इक्कीस हजार करोड़ रुपए के पार पहुंच गया है। स्वतंत्र भारत के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है। वित्तीय वर्ष 2023-2024 में भारत का रक्षा निर्यात पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में बत्तीस दशमलव पाँच प्रतिशत की बढ़ोतरी के साथ इक्कीस हजार तेरासी करोड़ रुपए के स्तर पर पहुंच गया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने एक अन्य ट्वीट में लिखा कि पीएम मोदी के दूरदर्शी नेतृत्व और रक्षा मंत्रालय द्वारा किए गए प्रयासों के कारण भारत के रक्षा निर्यात में ये ग्रोथ देखी गई है। रक्षा मंत्री ने कहा कि हमारे रक्षा उद्योग, जिसमें निजी और डीपीएसयू भी शामिल हैं, ने हाल के सालों में बड़ी शानदार काम किया है। रक्षा निर्यात के क्षेत्र में नई ऊंचाइयों को छूने के लिए सभी शेयर धारकों को बधाइयां। जनवरी 2022 में भारत ने फिलीपींस के साथ ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सौदा किया था। यह सौदा करीब सैंतीस करोड़ डॉलर का था। कई अन्य देशों के साथ भी भारत के रक्षा निर्यात को लेकर बातचीत चल रही है। निजी क्षेत्र की भागीदारी से भी देश की रक्षा निर्यात में काफी बढ़ोतरी हुई है। भारत का रक्षा निर्यात पचासी से अधिक देशों को हो रहा है और देश की 100 से ज्यादा कंपनियां रक्षा प्रोडक्ट को दूसरे देशों को निर्यात कर रही है। इनमें लड़ाकू विमान, मिसाइलें, रॉकेट लॉन्चर्स शामिल है। यही वजह है कि भारत को इस ऊंचाई को हासिल करने में ज्यादा वक्त नहीं लगा। वैसे इसे कहा जाता है जबरदस्त उछाल, क्योंकि सचमुच में इस तरीके के उछाल देखने को पहली बार मिल रहे हैं। डिफेंस एक्सपोर्ट कभी भी इतना बड़ा नहीं रहा है। भारत हमेशा से एक ऐसा देश रहा है जो हथियारों को खरीदता है, लेकिन पहली बार भारत को ये देखने को मिल रहा है कि भारत हथियारों को बेच रहा है। काफी तेजी से भारत इस स्तर पर पहुँच रहा है। जब पिछले साल वित्त वर्ष 2022-2023 में रक्षा निर्यात का आंकड़ा 16,000 करोड़ रुपए को छू गया था, तभी लगा था कि ये 23 गुना की वृद्धि है और इसमें पिनाका रॉकेट लॉन्चर, 155 mm के एडवांस टोल्ड आर्टिलरी गन, ये सब कुछ शामिल है। इसमें आपको बता दें, भारत की तरफ से जो ज़्यादातर चीज़ें बिक रही हैं जिसकी वजह से पैसे आ रहे हैं, उसमें क्या-क्या है। डॉर्नियर 228, 155 mm के advance towed artillery gun, BrahMos missile, Akash missile system, radar simulator, mines protected वाहन, बख्तरबंद वाहन, पिनाका रॉकेट लॉन्चर, गोला बारूद, थर्मल इमेजर्स, बॉडी आर्मर्स शामिल हैं। इसके अलावे line replaceable units, avionics, small arms के हिस्से और घटक भी निर्यात होने वाले सैन्य सामग्री की लिस्ट में है। मंत्रालय की ओर से ये कहा गया कि भारत में निर्मित हल्का जेट लड़ाकू विमान तेजस की मांग तेजी से बढ़ रही है। ये कई तरह की भूमिकाओं वाला लड़ाकू विमान है जिसे एचएएल द्वारा विकसित किया जा रहा है। ये एक सीट और एक जेट इंजन वाला हल्का युद्धक विमान है। ये बिना पूंछ का कंपाउंड डेल्टा पंख वाला विमान है। तेजस के अलावा light combat helicopter, aircraft carrier की भी विदेशों में हाई डिमांड है। भारतीय हथियारों की मांग सबसे ज्यादा लैटिन अमेरिकी देश, अफ्रीकी देशों और दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों में देखने को मिलती है। खैर, जहाँ एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ स्क्रीन पर हमने एक तस्वीर देखी थी जिसमें चाइना के जो राजदूत हैं वो चीनी वर्कर्स से जो दासू डैम के लिए काम करते थे उनसे मिलने पहुँचे थे। उसके बाद चाइना ने एक शर्त रख दी थी और चाइना ने कहा था कि आप अगर नहीं संभाल सकते हो तो आप हमें बताओ, हम अपनी सेना को यहाँ पर भेजेंगे। Pakistan के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने सोमवार को कहा कि उनकी सरकार देश में काम कर रहे चीनी नागरिकों को हर हाल में सुरक्षा करेगी। शरीफ का बयान ऐसे समय में आया है जब कुछ दिन पहले खैबर पख्तूनख्वा में आतंकी हमले में पाँच चीनी इंजीनियरों की मौत को लेकर चीन भड़का हुआ है। चीन ने एक दिन पहले ही Pakistan को साफ कर दिया कि अगर उसने चीनी नागरिकों की सुरक्षा नहीं की और नहीं हो पा रहा है तो वो खुद कर लेगा। पाकिस्तानी मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया कि चीन अपनी नागरिकों की सुरक्षा के लिए अपनी सेना भेजना चाहता है। 26 मार्च को खैबर पख्तूनख्वा के बेसम इलाके में जो आत्मघाती हमला हुआ, जिसमें पाँच चीनी इंजीनियरों की मौत हो गई और एक पाकिस्तानी ड्राइवर भी मारा गया। ये सभी चीनी नागरिक दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट में काम कर रहे थे। आतंकी हमला उस समय हुआ जब चीनी नागरिकों का दल इस्लामाबाद से दासू जा रहा था। घटना की जांच के लिए Pakistan ने जांच कमेटी बनाई थी, लेकिन चीन को इस पर भरोसा नहीं था और उसने अपना जांच दल भी भेजा। चीनी जांच दल ने दावा किया कि Pakistan की तरफ से सुरक्षा में खामी के कारण ही आतंकियों को हमले का मौका मिल पाया। चीन की तरफ से बार-बार जलील किए जाने के बाद सोमवार एक अप्रैल को Pakistan के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ दासू पहुँचे और वहाँ पर काम कर रहे चीनी नागरिकों को भरोसा दिलाने की कोशिश करी। वह पावर प्रोजेक्ट में काम कर रहे चीनी नागरिकों को संबोधित करते हुए शरीफ ने कहा कि Pakistan की सरकार ये सुनिश्चित करेगी कि 26 मार्च के आतंकी हमले के जिम्मेदार अपराधियों को ऐसी सजा मिले ताकि वो मिसाल बने और भविष्य में ऐसा कोई हमला न करे। शरीफ ने आतंकी हमले को Pakistan और चीन की दोस्ती को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करने वाला बताया। उन्होंने कहा कि ये एक कायराना कार्रवाई थी जो निर्दोष चीनी नागरिकों और एक पाकिस्तानी को मारने के लिए की गई थी। चीन और Pakistan की खास दोस्ती को नुकसान पहुंचाने के अलावा इसकी और कोई वजह नहीं थी। खैर, अब यहाँ पर यह भी देखने को मिल रहा है कि एक्स्ट्रा कदम भी उठाए जा रहे हैं। बारह लोगों को गिरफ्तार भी किया है Pakistan ने और दुनिया के सामने ये पेश किया है कि हम इस पर कार्रवाई कर रहे हैं। स्क्रीन पर देख सकते हैं डॉन की खबर, जिसमें कहा गया कि हम ऐसा कोई भी विकल्प नहीं छोड़ेंगे, हम पूरी तरीके से चाइना के नागरिकों के लिए सुरक्षा प्रदान करेंगे। वैसे कहा जाता है कि चाइना अपने नागरिकों के सुरक्षा के लिए अच्छे खासे पैसे खर्च करता है और इसलिए वो चाहता है कि उसके नागरिक यहाँ पर सुरक्षित रहें। और अभी तो ये देखने को मिल रहा है कि चीन के इंजीनियर्स और कामगार धीरे-धीरे यहाँ से निकल रहे हैं। हमले के बाद ही Pakistan को छोड़ने लगे हैं। क्योंकि काफ़ी समय से चीनी नागरिकों को यहाँ पर निशाना बनाया जा रहा है, तो ऐसे में तीनों जो खास प्रोजेक्ट थे, तीनों खास प्रोजेक्ट को बंद करके यहाँ लोगों को वापस भेजा जा रहा है। कई चीनी नागरिक सुरक्षा चिंताओं की वजह से Pakistan छोड़ना शुरू कर चुके हैं। चीनी कामगारों को पहले भी यहाँ पर निशाना बनाया जाता रहा है और इस वजह से दोनों के प्रोजेक्ट्स भी अटकते हुए दिख रहे हैं। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।